Hello guys welcome to my channel J square study centre मैं हूं अलीशा एंड आज हम बनाने वाले हैं class tenth maths chapter one polynomials जिसका हम लोग पिछले वीडियो में ट्राई बनाए थे question number one and two और क्वेश्चन नंबर थ्री बचा हुआ था मल्टीप्लाई तो आज हम लोग उसका मल्टीप्लाई पूरा कर देंगे। तो क्वेश्चन है multiply the polynomial x cube plus two x minus three and x square plus x minus two तो हमें यहाँ पे दो पॉलिनोमियल गिवन है और हमें इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है। पहले फ़र्स्ट स्टेप में हम लोग जैसा क्वेश्चन है उसे एज इट इज़ लिखेंगे और ब्रैकेट में। इसके बाद जैसे हम लोगों ने इसको ब्रैकेट में लिख लिया तो उसका मीनिंग क्या होगा कि हमें इस पूरे पॉलिनोमियल को इससे मल्टीप्लाई करना है। तो हमें पहले एक्स क्यूब को इससे पूरे पॉलिनोमियल से मल्टीप्लाई करना है, फिर टू एक्स को करना है, फिर थ्री एक्स को। तो एक्स क्यूब फिर इस सेकंड ब्रैकेट को एज इट इज़ उतारेंगे x square plus x minus two फिर plus two x x square plus x minus two फिर minus three x square plus x minus two. अब हमें करना है मल्टीप्लाई तो मल्टीप्लाई करते वक्त जो हमारी पावर होगी ना, वो प्लस हो जाती है। एंड ना ये ये एक्स क्यूब नहीं है एक्स स्क्वायर है। सॉरी सॉरी हाँ तो मल्टीप्लाई करना है अब हमें। मल्टीप्लाई करते वक्त पावर प्लस हो जाती है। तो x square into x square x four फिर प्लस का sign x square into x x cube x square into minus two तो माइनस टू एक्स स्क्वायर फिर टू एक्स इंटू एक्स का into x square plus two x cube फिर two x into x plus two x square फिर two x into minus two तो माइनस फोर एक्स फिर minus three into x square तो माइनस थ्री एक्स स्क्वायर फिर माइनस थ्री इंटू एक्स तो प्लस थ्री एक्स फिर minus three into minus two तो प्लस सिक्स अब हमारा ये मल्टीप्लाई हो गया, अब हमें इसे अरेंज करना है मतलब बड़े से छोटा हमें पूरा इसको अरेंज करना है असेंडिंग ऑर्डर में तो सबसे बड़ा है एक्स की पावर फोर फिर एक्स की पावर थ्री फिर प्लस टू एक्स की power cube minus two x square plus two x square minus three x square minus four x plus three x plus six. उसके बाद हम लोग देखेंगे इतना हो गया, उसके बाद हमें प्लस माइनस करना नॉर्मली जो हमें आता है, लेकिन ना अगर यहाँ पे सेम नंबर दिया है जिस इनका साइन डिफरेंट तो ये कट हो जाएगा। मतलब नंबर पूरा सेम होना चाहिए और साइन डिफरेंट होना चाहिए, एक माइनस में एक प्लस में तो ये दोनों कट हो गया। उसके बाद हम लोग इसको प्लस करेंगे। तो एक्स फोर का मतलब फोर यहाँ पे किसी की पावर नहीं है तो ये एक्स फोर ही रहेगा। फिर plus two x cube plus x cube तो हो जाएगा थ्री एक्स क्यूब।
फिर माइनस का साइन, अब थ्री एक्स स्क्वायर मतलब स्क्वायर वाला कोई सा नहीं बचा तो फिर ये भी ऐसा ही थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा। फिर minus four x plus three है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो यहाँ पे आ जाएगा प्लस सेवन एक्स और लास्ट में बचा सिक्स तो प्लस सिक्स। ये हमारा आंसर। जाते हैं एक्सरसाइज नंबर वन में। इससे पहले एक और ट्राइडीज था, पेज नंबर थ्री में एक ट्राइडीज था, वो हम लोगों ने स्किप कर दिया क्योंकि वो इम्पोर्टेंट नहीं है उतना। तो अब हम लोग आ जाते हैं डायरेक्ट एक्सरसाइज वन में, जिसमें हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है find the quotient and remainder on dividing polynomial x square minus x plus one by x plus one. मतलब यहाँ पे हमें ये पॉलिनोमियल दिया हुआ है, हमें इनको डिवाइड करना है, मतलब x square minus x plus one को एक्स प्लस वन से डिवाइड करना है और हमें इसका क्वोशेंट और रिमाइंडर ढूंढना है। तो हमें सिंपली कैसे करना है मैं बता रही हूँ। सॉल्यूशन, पहले हम लोग लिख लेंगे हमारा question x square minus x plus one और इधर एक्स प्लस वन। अब हमें क्या करना है, अब हमें कोई ऐसा नंबर ढूंढना है जिसको मल्टीप्लाई करने पर, मतलब जिसको एक्स से हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स स्क्वायर आ जाएगा। तो ऐसा कौन सा टर्म है या ऐसा कौन सा नंबर है जिसको हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे एक्स से तो एक्स स्क्वायर आ जाएगा, वो एक्स होगा क्योंकि एक्स इंटू एक्स करेंगे तभी तो एक्स स्क्वायर आएगा। तो इसे फाइंड करने का ना एक और तरीका है, हमें एक्स स्क्वायर को, अगर आपको नहीं बना, अगर बड़ा नंबर है ऐसा कुछ है, तो हम लोग यहाँ एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर मतलब एक्स टू टाइम्स, तो हमें two times x into x लिखेंगे, अपॉन में एक्स लिख देंगे, मतलब ये वाला ना यहाँ पे जो रहेगा। तो पहले हम लोग ऐसे कर लेंगे, फिर एक्स और एक्स कट हो जाएगा तो बचा क्या सिर्फ एक्स, तो हम लोग बाहर में एक्स लिख लेंगे। तो ये ना मतलब ईजी मेथड होता है, मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ। यहाँ पे एक्स स्क्वायर दिया है, यहाँ पे एक्स दिए। अब हमें कोई ऐसा नंबर फाइंड करना है जिसको हम लोग एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स स्क्वायर आ जाए, तो ऐसा कौन सा होगा। तो अभी ये छोटा तो हमें समझ में आ रहा है कि एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे इसलिए एक्स स्क्वायर आएगा, बट अगर कुछ बड़ा नंबर या ये नंबर के साथ दिया होता है या कुछ ज़्यादा डिफिकल्ट कॉम्प्लिकेटेड सा रहता है तो हमें नॉर्मली इसको यहाँ पे एक्स स्क्वायर है तो हमें एक्स टू टाइम्स लिखना है और अपॉन में जो यहाँ पे दिया रहेगा उसे लिखना है एंड कट करके जो हमारा बचेगा वही आंसर है। तो यहाँ पे एक्स इंटू एक्स करेंगे तो एक्स स्क्वायर आएगा, तो कर लेते हैं x into x x square. फिर इसको भी हमें एक्स से मल्टीप्लाई करना है, वन को भी करना है, एक्स को, दोनों को करना है, तो one into x x plus x, क्योंकि यहाँ पे प्लस है इसलिए प्लस एक्स, फिर यहाँ पे साइन इधर ऐसे कर लेंगे। अब यहाँ पे रूल होता है, जैसे ये दोनों प्लस में, यहाँ पे कोई साइन नहीं है मतलब प्लस है, तो जो नीचे वाला रहेगा ना ये चेंज हो जाएगा माइनस में, और ये प्लस में तो ये भी चेंज हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस में। अब एक्स स्क्वायर माइनस एक्स मतलब plus x square minus x square तो कट हो जाएगा क्योंकि सेम सेम है बट साइन चेंज है, और यहाँ पे माइनस और माइनस प्लस हो गया है तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे माइनस टू एक्स, माइनस इसलिए क्योंकि बड़े नंबर पे माइनस है, मतलब दोनों में ही माइनस है। फिर यहाँ पे जो नीचे बचा प्लस वन।
अब इतना हो गया तो यहाँ पे हमारे पास टू एक्स आया, अभी नीचे का आंसर टू एक्स आया और इधर तो हमारे पास अभी एक्स ही है। तो अब हमें कोई ऐसा नंबर चाहिए जिसको हम लोग एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एक्स आ जाए। तो एक्स से हम लोग क्या मल्टीप्लाई करें कि टू एक्स आ जाए? तो अभी हमको समझ में आ रहा है कि एक्स से हम लोग टू को मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एक्स आ जाएगा। अगर नहीं बनता है तो हम लोग यहाँ पे कॉर्नर पे करके देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे पहले ये नंबर जो गिवन है इसको यहाँ पे लिखेंगे। माइनस टू इंटू एक्स लिखेंगे, फिर अपॉन में जो यहाँ पे गिवन है उसे लिखेंगे एक्स। तो और एक्स और एक्स को ऐसे कट कर देंगे। तो हमारे पास क्या बचा यहाँ पे टू, माइनस टू बचा। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे माइनस टू। अब एक्स को माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे, एक्स को माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आंसर आएगा? माइनस टू ही आएगा। तो माइनस टू एक्स। अब वन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे, वन को माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा माइनस टू। फिर यहाँ पे साइन चेंज हो जाएगा, माइनस है। अब नीचे का साइन चेंज हो जाएगा, ये प्लस में हो जाएगा और ये माइनस है तो ये भी प्लस में हो जाएगा। अब ये दोनों डिफरेंट डिफरेंट है साइन और नंबर सेम है तो ये कट हो गया। और यहाँ पे प्लस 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 होता है तो टू प्लस वन थ्री। ये है हमारा आंसर। इसमें हमारा क्वेश्चन क्या होता है? क्वेश्चन होता है जो हमारे पास यहाँ पे गिवन होता है। तो हमारे पास क्वेश्चन है एक्स माइनस टू और रिमाइंडर तो ये जो थ्री है, तो ये है हमारा आंसर। अब हम लोग आ जाते हैं इसी के सेकंड क्वेश्चन में। तो सेकंड क्वेश्चन भी सेम बनेगा। पहले हम लोग क्वेश्चन लिख लेते हैं six x square minus five x plus one और बाहर में टू एक्स माइनस वन। अब हमें क्या करना है? अब मैंने जैसे बताया था कि यहाँ पे टू एक्स गिवन है और यहाँ पे सिक्स एक्स स्क्वायर गिवन है, तो हमें कोई ऐसा नंबर फाइंड करना है जिसको हम लोग टू एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स एक्स स्क्वायर आ जाए। मतलब टू एक्स से ऐसा कौन सा नंबर मल्टीप्लाई करें कि सिक्स एक्स स्क्वायर आ जाए। तो हम लोग कैसे फाइंड करेंगे? ईजी मेथड था, यहाँ पे जो नंबर दिया इसे इंटू में कर लेंगे। एक्स स्क्वायर मतलब एक्स टू टाइम्स है, तो six into x into x. अब यहाँ पे है टू एक्स, तो अपॉन में लिख लेंगे हम लोग टू इंटू एक्स। अब यहाँ पे जो जो कट हो रहा है कट कर लेते हैं, जैसे कि एक्स और एक्स कट हो गया, फिर टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, तो बचा क्या हमारे पास थ्री और एक्स। तो यहाँ पे हम लोग थ्री एक्स लिख लेंगे। तो ये फाइंड आउट करने का बहुत ईजी तरीका। तो यहाँ पे हम लोगों ने थ्री एक्स लिख लिया। अब टू एक्स को थ्री एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा? सिक्स एक्स स्क्वायर। तो two x into three x is equals to six x square. अब वन को भी हम लोग इससे मल्टीप्लाई करेंगे, minus one into three x करेंगे तो कितना आएगा? माइनस थ्री एक्स। अब अगेन यहाँ पे साइन चेंज होगा क्योंकि दोनों प्लस में है, तो जो नीचे वाला रहता है ये रूल है कि साइन चेंज करते हैं हम लोग। तो यहाँ पे माइनस, इसको माइनस में कर देंगे क्योंकि ये प्लस में था और ये माइनस में है तो इसको प्लस में कर देंगे। उसके बाद सिक्स एक्स स्क्वायर और सिक्स एक्स स्क्वायर कट हो जाएगा, क्यों? क्योंकि साइन डिफरेंट है बट नंबर सेम है। लेकिन यहाँ पे, यहाँ पे साइन माइनस में है और एक प्लस में है, तो माइनस प्लस होता है minus five x minus three x होगा माइनस टू एक्स और जो प्लस वन है उसको हम लोग as it is plus one लिख देंगे। अब हमारे पास आ गया है माइनस टू एक्स और यहाँ पे हमारे पास है टू एक्स। तो अब हमें कोई ऐसा नंबर फाइंड आउट करना है, मतलब टू एक्स में कौन सा नंबर मल्टीप्लाई करे, इधर टू एक्स में कौन सा नंबर मल्टीप्लाई करे कि हमारे पास वापस से टू एक्स आ जाए। तो वो नंबर तो ऑब्वियसली वन है, क्योंकि किसी को भी नंबर को वन से मल्टीप्लाई करोगे तो वापस वही नंबर पे आ, वही नंबर आ जाएगा। तो हम लोग इसमें वन को मल्टीप्लाई करें तो two x minus one, two x into minus one कितना होगा, टू एक्स, और minus one into minus one हो जाएगा प्लस वन, क्योंकि माइनस माइनस प्लस होता है इसलिए यहाँ पे प्लस आएगा। अब यहाँ पे वापस से साइन चेंज, माइनस का प्लस, प्लस का माइनस, एंड ये कट हो जाएगा। यहाँ पे प्लस माइनस होता है माइनस, तो वन माइनस वन ज़ीरो, ये है आंसर। यहाँ पे क्वेश्चन है हमारा जो यहाँ पे गिवन रहता है वो होता है question three x minus one और रिमाइंडर है ज़ीरो। तो ये है हमारा आंसर। तो I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर आपको कुछ भी डाउट या कुछ क्वेरी है इससे रिलेटेड तो आप कमेंट में बता सकते हैं, मैं अच्छे से समझा दूंगी। एंड वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना, एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।